Hello friends, welcome back to my channel Lata Ki library. आज मैं आपके साथ बहुत ही खूबसूरत पैटर्न शेयर करने जा रही हूँ। इस पैटर्न को आप ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। Ladies sweater, cardigan, koti, jacket, girls sweater, बच्चों के all project, gents half sweater आदि में बन के बहुत ही खूबसूरत हमारा ये पैटर्न आ जाता है और फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। इस पैटर्न को बनाने के लिए हमने टू के मल्टीपल में फंदे डालने हैं, प्लस हमने टू फंदे एक्स्ट्रा डालने। दस नंबर की सिलाई में हमने इस पैटर्न को बना लेना है। सबसे पहले हम अपने प्रोजेक्ट के हिसाब से फंदे डालेंगे, फिर कोई सा भी बॉर्डर पैटर्न बना के कंप्लीट करेंगे। बॉर्डर पैटर्न कंप्लीट होने के बाद फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होगा। अब हम अपना पैटर्न बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, बॉर्डर कंप्लीट होने के बाद फ्रंट साइड से पैटर्न की फर्स्ट रो, फर्स्ट रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे। पहला फंदा उतारने के बाद देखिए एक जाली डालेंगे। तो जाली डालने के लिए हमने इस तरीके से सिलाई में धागा लपेटना है और नेक्स्ट फंदा हमने बिना बुने उतार लेना है। फिर धागा अपनी साइड करेंगे और नेक्स्ट फंदे को उल्टा बुनेंगे। अब देखिए जो फंदा बिना बुने उतारा है इसको हम उठाएंगे लेफ्ट नीडल से और आगे वाले फंदे के ऊपर से उतार के स्लिप कर देंगे। अब यही दो फंदों का प्रोसेस हम आगे रिपीट करेंगे। तो देखिए धागा पीछे करेंगे और एक जाली डालेंगे, फिर एक फंदा बिना बुने उतारेंगे, धागा अपनी साइड करेंगे, फिर एक फंदा उल्टा बुनेंगे, एक फंदा उल्टा बुना। अब देखिए जो फंदा हमने बिना बुने उतारा है इसको उठाएंगे लेफ्ट नीडल से और आगे वाले फंदे के ऊपर से उतार के स्लिप कर देंगे। फिर धागा पीछे और एक जाली डालेंगे, नेक्स्ट फंदा बिना बुने, धागा अपनी साइड, नेक्स्ट फंदा उल्टा बुन के उतारेंगे। जो फंदा हमने बिना बुने उतारा है उसको उठाएंगे और आगे वाले फंदे के ऊपर से उतार के स्लिप करेंगे, फिर एक जाली डालेंगे, एक फंदा बिना बुने और एक फंदा उल्टा बुन के उतारेंगे। जो फंदा हमने बिना बुने उतारा है उसको आगे वाले फंदे के ऊपर से उतार के स्लिप करेंगे, फिर एक जाली डालेंगे, एक फंदा बिना बुने, एक फंदा उल्टा बुन के उतारेंगे। जो फंदा हमने बिना बुने उतारा है इसको उठाएंगे लेफ्ट नीडल से और आगे वाले फंदे के ऊपर से उतार के स्लिप कर देंगे, धागा पीछे करेंगे, फिर एक जाली डालेंगे, नेक्स्ट फंदा हम बिना बुने उतारेंगे, फिर धागा अपनी साइड, नेक्स्ट फंदा उल्टा बुन के उतारेंगे। जो फंदा हमने बिना बुने उतारा है उसको आगे वाले फंदे के ऊपर से उतार के स्लिप करेंगे, धागा पीछे, फिर एक जाली डालेंगे, एक फंदा हम बिना बुने उतारेंगे, फिर एक फंदा उल्टा बुन के। जो फंदा हमने बिना बुने उतारा है उसको आगे वाले फंदे के ऊपर से उतार के स्लिप करेंगे, धागा पीछे, लास्ट वाला फंदा सीधा बुन लेंगे। तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई। रॉन्ग साइड से देखिए सेकंड रो। अब सेकंड रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, फिर एक जाली डालेंगे। तो देखिए धागा अपनी ही साइड और इस तरीके से हमने एक जाली डालनी है। फिर नेक्स्ट हम दो फंदे एक साथ बुनेंगे, दो का एक करेंगे, दो का एक कर लेंगे, फिर एक जाली डालेंगे, फिर नेक्स्ट हम दो का एक करेंगे, फिर एक जाली डालेंगे, फिर दो फंदे एक साथ, फिर एक जाली डालेंगे, दो फंदे एक साथ बुनेंगे। धागा अपनी ही साइड रहेगा और इस तरीके से पीछे ले जाएंगे और सिलाई में लपेटते हुए फिर धागे को आगे लाएंगे अपनी साइड और दो का एक करेंगे, फिर एक जाली डालेंगे, दो का एक करेंगे, फिर हमने एक जाली डालनी है और दो फंदों का एक फंदा बना लेना है, लास्ट का फंदा उल्टा। तो देखिए रॉन्ग साइड से हमारी पैटर्न की सेकंड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की थर्ड रो, थर्ड रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे और फ्रंट साइड से हमने थर्ड रो को सीधा बुनते हुए कंप्लीट करना है। ये देखिए फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की थर्ड रो कंप्लीट हो गई। रॉन्ग साइड से देखिए फोर्थ रो, फोर्थ रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे और रॉन्ग साइड से हमने फोर्थ रो को उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर लेना है। ये देखिए रॉन्ग साइड से हमारी पैटर्न की फोर्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से फिफ्थ रो, अब फिफ्थ रो में हमारा पैटर्न रिपीट होगा। फिफ्थ रो को हमने पैटर्न की फर्स्ट रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट करना है। रॉन्ग साइड से जो हमारी सिक्स रो आएगी उसको हम सेकंड रो की तरह बुनेंगे। फ्रंट साइड से सेवन्थ रो को हमने थर्ड रो की तरह बुनना है और एट्थ रो को हम फोर्थ रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट करेंगे। इन्हीं चार सिलाइयों के पैटर्न को हमने बार बार रिपीट करते जाना है और बनके देखिए हमारा पैटर्न कुछ इस तरह से आ जाएगा। ये देखिए बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान पैटर्न है। आप इसे ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा video पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.